सामने हजारों की भीर तालियां बजा रही थी और मंच पर थे उत्रप्रदेश के कबदावर मुख्यमंत्री कल्यान सिंग तब अम्रोहा जनपद में आने वाला रहरा संभल लोकसभा का हिस्सा था जहां से मुलायम सिंग यादब ने ताल ठोकी थी इसी सीट से मुलायम सिंग के सामने बीजेपी ने बाहु बली डीपी यादब को मेदान में उतारा था कल्यान सिंग डीपी यादब के समर्थन में जन सबहा को समोधित कर रहे थे तभी एक फोन लखनू से आता है आपके सरकार गिर गई है कॉंग्रेस के जग्दंबिका पाल मुख्यमंत्री बन गए हैं तब रुमेश भंडारी उत्तरप्रदेश के राज्यपाल थे तारीख थी 21 फरवरी साल 1998 रुमेश भंडारी ने कल्यान सिंग को मुख्यमंत्री बसे बरखास्त कर दिया आनन फानन में साड़े दस बजे रात को जग्दंबिका पाल ने उत्तरप्रदेश के 17 मुख्यमंत्री के तौर पर शपत ले ली जो अब तक कल्यान सिंग काबिनेट का हिस्सा थे राज्यपाल के इस फैसले ने सब को चौका दिया तब आएके गुज्राल देश के प्रधान म पिली फोरण रहरा की जनसभाग को छोड़ कर लखनों रवाना हुए राज्यपाल के इस फैसले के खलाफ बीजेपी के बड़े नेता अतल बिहारी वाजपई ने मोचा खोल दिया राज्यपाल रोमेश भंडारी के खलाफ वाजपई आमरण अंशन पर बैठ गए कल्यान सिंग के लखनों पहुँचते ही मामला इलाबाद हाई कोट पहुँचा हाई कोट ने राज्यपाल के फैसले पर रोक लगा दी और बहुमत परीक्षिन का आदेश दे दिया और अगले ही दिन बाजी पलट गई जिसमें कल्यान सिंग के पक्ष में 225 और जगदंबिका पाल को 196 वोट मिले जगदंबिका पाल को मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ी और कल्यान सिंग एक बार फिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए सदन के इस पूरे प्रकरण में स्टीकर केसरी नात्रिपाठी की भूमिका भी खूब आलोचना का केंद्र बनी दरसल स्टीकर ने 12 सदस्यों को दलबदल कानून के तहत अयोग्य करार दिया था हालांके बाद में उनके वोट घटने के बाद भी कल्यान सिंग के पास पहुमत था इस घटना करम के बाद जग्नमपे का पाल को सियासत में एक नया नाम मिला वन डे वर्डर ओफ इंडियन पॉलिटेक्स आपको कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ऐसे ही और किसों के लिए सब्सक्राइब करें